लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जेल को आयाशी का अड़ा बना रखा है क्या बात है टीवी वी सी आर विस्की इंपोर्टेट सिग्रेट्स तो तुम हो राजी उफटनागर बच्चों को किड्नैप कने वाले करप्ट ओफिसर्स को रिश्वत देकर जेल के कमरों में फाइस्टार होटल का कमरा बना कर रहने वाले मैं उन तमाम करप्ट ओफिसरों को आज के आज सस्पेंड करा दूँगा ने ने तुम ऐसा कुछ ने करोगे अपनी कीमत बोलो क्या तुम मुझे खरीदना चाहते हो दुनिया में हर चीज़ खरीदी जा सकती ओफिसर खरीदार होना चाहिए वैसे भी राजू भटनागर को परदियां खरीदने का बहुत शौक है तुम सेंटर के आदमी को रिश्वत देना चाहते हो यह स्पेशल चेकिंग है समझाए मिस्टर राजू भटनागर तुम्हे पता नहीं है कि सरकारी ऑफिसर के साथ बत्तमीजी करने का क्या अंजाम उ सर इसे तो सीधा अंडा सेल में डालवा दीजी इसको पता नहीं हमारा पावर क्या है पहले जेले से नेबट लेते हैं फिर इसको बताते हैं पहले सामान अठाओ सब लेगे जना यहां से अरे अब क्या बात कर रहे हो तुम मेरे जेल के अंदर तीन आफिसर आएं और मुझे खबर तक ना हो उन तीनों की वर्दियों को देखकर तो ऐसा लगता था पेरुमल साहब के वो जरूर किसी बड़े रैंक के आफिसर है और किसी स्पेशल राउंड के लिए आया है कोई राउंड तुम इसी जेल में मौझूद है तुम उन लोगों को पैचानतो लोगे ना हम उफ कोर्स ठीक है मैं तुम्हें जेल में राउंड पढ़ लेकर चलता हूं देखते हैं चलो मेरे साथ हम ठीक से कारू जान से देखो, इन मेंसे तो कोई नहीं है ना? अहाँ चलो पीकर विस्की राजू की पीके शिगरेट फारण की आगई मुझीबत हम सबकी तुम तीनों चिंदी चोर अपने आपको समझते क्या हो मैं तुम तीनों को अंदा सेहल में बंद करा दूँगा औह साहब, यह हुलिजपाट किसको देरे ले ले चिंदी चोर किसको बोले ले हम चिंदी चोर है तो तुम कफन चोर है अगर तुमारी नारकोतो का पता उपर वाले साहब को चल गया ना तो तुमारी वर्धी दो मिनिट में उतर जाएगी और धोने के लिए इसके पास आएगी, और इस्तरी के लिए इसके पास जाएगी, और मैं इस्तरी से जला डालूँगा, बक्वास बंद करो, अरे बढको मत साब, पहले हमेरी बात तो सुनो, क्या एम तीनों की थोड़ी कमजोरी है, जैसे मैं, मैं विजियार पे जब तक फू बचलना शुरू हो जाता है, इसलिए मैंने क्या सूचा, कि हम सब जेल में तो हैं, तो वो माल हमारे कमरे मेरे वे, या इन के कमरे मेरे वे, तो क्या फरक पड़ता है, तो हाथ की चाला की दिखाया, थोड़ा खूबडी का कमाल दिखाया, और माल को यदर से उदर चंबद क तो कुछ गलत किया साथ, मिलकुल ठीक किया, मैं तुम लोग को लास्ट वार्णिंग दे रहा हूँ, अगर आइंदा ऐसा कुछ हुआ न, एक मिनट जेलर साथ, आप ज़रा शान्त हो जाएए, यह हमारे आपस का मामला है, आपस महीन इप्टा लेंगे, क्या खेल है, भाइब के फ्रेक लिए? अब भाइब कुछ रह जेलरी है, अगर चाला नहीं किया तुम किया बेहा जिगे जाएब किया बाइब का मामला है? बहुत बढ़ताया है हम सोचाथ पुलीस का हाथ बटाएं थोड़ा टिराफिक कंट्रोल करें पयादा पयादा पीछो पॉलीस पड़ी उन लोग का कंट्रोल करो तरह वो पीछे देखो देख आया कहा है आया किसार आप अहां छोड़का पिना आया किया देखा यह पिसे निया इधर डिश्चिकी ने इधर जेट टिश्चिकंस करेंद मेरे को गंडा बनाता है मैं सब जानता हूं चलो इधर भी वो सकता है सर में वूदर इधर गया पका जलो, डोन्ट बूव, डोन्ट बूव हमको कोई बैचान नहीं सकता के हम नकली पूलीस वाला है मकर हां तुम्हारी भीकारियों जैसी शकल देखकर यह जरू मान पड़ता के तुम लोग असली हवालदार नहीं हो अरे असली हवालदार तो हमसे भी गए गुजरे होते हैं आजाद भाईया भाईया अब दूद बेचने वाले को भाईया दिल लगाने माले को सहिया और जनम देने माले को महिया कहते हैं आज भो तेड़ी मेड़े सवाल कर रहे हो इसली सदा की तोर पर तुम लोग तेड़ी मेड़ी सेड़ियों से जाओ और हम जाएंगे लिफ्ट में हरी हरी एस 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 कि कि पर दो इस एस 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 प्या जा एस एक भाईया प्जार्वी मेरा जाुपर एस भाईया मेड़ी जा ले जातारा हम लोग आ गए चलना है हाथ अटाओ तमीज से बात करो तमीज अरे भाड़े की वर्दी पैन के असलिप पुलिस वालों की तरह नाटक बत कर चल चल कली बली है आजजी साब आगए चल्ल चल डिक्रोग लगता है जेल का रिकॉर्ड चेक करने से पहले तुम्हारे दिमाग का रिकॉर्ड चेक करना पड़ेगा जेलर दिल्दार सिंग बेज़ोड तो तो रेजे से दो-चार जोने ले गजिंगा तो सारे अगाले हो जाएंगे और जद्रें महातुमा हैं गलत आदमी बाहर और और बाहर के आदम अंदर भान कर twenties सिंसारा कैसेट प 나오या अज त नोगता क्री गांते उस नभुल तो चुक हैं जेखिए हैं पसला मारा है कि तुम जैसा आदमी जो टेलर बनने के लाइक नहीं है हम उसको उतना बड़ा जेल का जेलर कैसा बना दिया हम तुम को चेहर पिलाकर खुद खुद किसी कर दूँगा कमेंडर पकड़ो जेल में डालो अंदर डाल दो सब को बंद कर दो जलो धाचेलो सर ये पलं तोड़ पान खास आपके लिए सर वो हमारे हैड कॉंस्टेबल हरी जादा है तीस साल हो गये उनको पुलिस की नौगरी करते हुए लेकिन आज तक नहीं हुदर है यहां सर यह ऐसा बेवकूफ पुलिस वाला है कि जब भी वस में सफर करता है टिकेट लेकर करता है माफी चाहता हूं सर चार दिन की छुटी पर चला गया था इसलिए पहले दिन आपके स्वागत के लिए आने ही सका कोई बात नहीं चाहा अपना काम करो सर यह हमारी वरादरी का है नहीं भगवान ने इसरे टीन टीन बेटिया दीन फिर फिर बर शोत नहीं लेता और पचासी साल की उमर हो गया उनकी पचासी साल मतलब हाह तीनो बेटियों की मिलाज आ के सवर्व में तक एक की भी शादी नहीं हुई हरी दादा ये सर चांदे हो भगवान ने पुलीस वाले को दो हाथ क्यों दिये क्यों सर एक हाथ तनक्वा लेने के लिए और दूसरा हाथ रिश्वत लेने के लिए लेकिन मैंने सुना है कि तुम अपना दूसरा हाथ इस्तमाले नहीं करते आपने ठीक सुना है सर और मैं इस्तमाल करना भी नहीं चाहता नहीं करना चाहते हैं हारी दादा ये असूल, सेदान, सच्चाई, एमानदारी ये जितने भी बड़े बड़े लफज हैना ये दुनिया के बेहुसूल और बाइमान लोगों ने बनाए सर, मेरा मानना ये है कि जब दूसरे डेपार्टमेंट के लोग कोई गलती करते है तो उसका बुरा असर सिर्फ उस डेपार्टमेंट पर पड़ता है लेकिन जब हमारा पुलिस डेपार्टमेंट कोई गलती करता है तो उसका असर पुले समाज पर पड़ता है अरी रादा ये बेवकूफी की बात है अगर इमानदारी से जीने का मतलब बेवकूफी है तो मैं अपनी नौकरी के बचे हुए दिन भी बेवकूफी में ही गुजादा पसंद करूगा तुम्हें कोई नी बचा सकता अजाद भीया, अजाद भीया, अजाद भीया चलो, चलो मेरे साथ करें एक काम करो एक कांगस पर लिखो इंस्पेक्टर साब हमारी साइकलें जो चोरी हुई थी वो हमें वापस मिल गई है उस कांगस पर इन बच्चों के दसकत ले लो और ये सारी साइकलें इन्हें देर दो क्या, सर इन साइकलों के मालिक ये बच्चे हैं ये मेरे बच्चे हैं कैसा मैं कहता हूँ, वैसा करो निखा ले गए, सारी साइकलें ले गए न पर यह अवलदार की नौकरी करने से तो अच्छा केसी मदारी के पास बंदर बंद कर रहता जीप भी गई, साब, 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 साब गजब हो गया, साब गजब हो गया वो बच्चे साइकलों के साथ साथ बाहर खड़ी हमारी पुलिस की जीप भी उड़ा के ले गए तो फिर इतना चिल्ला क्यों रहे हो, एक काम करो, रिपोर्ट लिखो के पुलिस टेशन के बाहर खड़ी भी फला रंकी, फला नमर की पुलिस की जीप फला तारे को चोड़ी हो गई हम एक्शन लेंगे मेरी प्यारी प्यारी वैन मैं पूरा खड़ी हो गए खोटे क्या हो गया यह इस तरह वैंट से लिपटकर क्यो रो रहा है अरे यार खड़े तू तो जानता यह वैन हमारी कितनी पुरानी साथी है अगर कही जीप की तरह यह भी गयब हो गई तो सरकावर हमको दूसरी वैन तो देगी नहीं फिर हम दोनों को अर जगा पैदल ही जाना पड़ेगा बिल्कुल ठीक कहरा खोटे अरे इतने सालों से साइकले यह यतिमों की तरह पड़ी थी मगर हमें से किसी को यह आइडिया तक नहीं आया कि कम से कम उनकी हवाई दिकाल दे मगर हमारे साब ने उन साइकलों का क्या रास्ता निकाला है और एक बात गौर से सुन क्या आज के बार ड्यूटी के समय जब हम लोग सोते हैं न तो उस समय कम से कम हमारे हाथ पाव की उंगलिया हिल्टी रहमी चाहिए क्यों ताकि साब समझे के हम लोग जाग रहे हैं वरना एक दिन हम लोगों की वद्धी तक उतार कर बस्ती वालों को धान कर देगा वह बस्ती का बात्चा